बचो आज आपना खेती बड़ी विशे दस्मी जमाद तीसरा पार्थ हाडी दी फसलें दे कुछ होर महात्म पुन प्रैशन उत्तर कर जा रहे हैं इस दा एक पाग जिस बिल्कुल छोटे प्रैशन उत्तर सी उस दे वीडियो तरहनों पहलों पेज चुका आज इस दुछ जा सब्सक्राइब करके बेल आइकन बड़े दबना ताह जो तानों हर वीडियो दी नोटिवकेशन सब्तों पहला प्राप्त हो सके छोटे उत्रावाले प्रैशन करांगे जिन्हें दो नमब्रा दे प्रैशन ओदेने दो यह तेन लाइनआ ची लिखने उन्दे उत्तर न ना दे आदे पहला प्रैशन कनक दी विजय समय ठंट दी लोड क्यों होंदी है को अपा हारी दी फसलें दी गयल कर रहे हैं तानक कनक वी दा चाड़ वी ओनना है वदिया होएगा कनक ली के हो जी जमीन ठीक रहंदी है कनक ले कलर अते सेम वाले जमीना तो इलावा सारी जमीना ठीक हन पाव कलर जा सेम वाले जमीन नहीं होनी चाहिए और तुलावा जनी जमीना दर्मयानी मेरा ने तो पारी जमीन वह देरे टुक मेर्य रेन्दी को अधिए अधियां पास्ता ये स्पेशल वर्थे यहumhr सम जरी मेरी वजीयरंदी कनक दे खेत विज haham guli dnndthi समस्य के वें घा जा सक दिए जड़े खेता उड़े खेतां गुलीदे समस्य होवे उ थे कनक वाले खेता नूब वरसीम आलू राई आदिनाल अधर बदल के गुली डश्य समस्यय कटाई जा सकती है पर कनक दे खेत विच लीडर जे स्टॉंप दवाई दी वर्तों कदों नहीं करनी चाहिए जड़े खेता जिए कनक नाल सरों दें रही या रला के बीजना होवे उथे लीडर ये स्टॉंप दी वर्तों नहीं करनी चाहिए जिंक दी काथ हो जावे तक की लचन चाड़ी वर्गेबन जानद अने तो पत्ते अद विछ कारो पीले पह जानद जानदाते लमक जानदे हन। जंक दे लच्छन हो जसे करने कृक्ष मैगनीजम दी चाड दे लच्छन दसो मेगनेजियम दी काट हलके जमीना विछ हुन दी है इस दी काट नल बूटे दे विछ कार ले पत्यां दे हेटले हिस्से दे नाडियां विछ कार तब बे पै जान दी है जो बाद विछ तारियां बन जान दे है पर पत्य दी नाडियां हरियां ही रहन दी है फरीदार फसला तो बाद कनक नो काट नाइट्रोजन क्यों पाई जान दी है फरीदार फसला हवा विच लिए नाइट्रोजन जमीन विच जमा कर देंदे रे इसलिए पच्ची प्रतिशत नाइट्रोजन काट पाई जान दी है जोआ ले जमीन दी किसम बारे दसो जवान दी फसल लई रेत लियां अते कलर वाले जमीना वच चंगी हो सक दिये कलराठिय जमीना दे सुधार दी शुरुआती दोर वच इन जमीना जवान दी बजाई कीती जा सक दी है फिर जवान लई बीज दी मातरा दे सोद बारे दसो सेंजू अते वेले सिर्फ बजाई करनी होवे तब पैंती किलो बीज प्रती एक करदी लोड हों दी है ब्रानी अते पछेती बजाई लई पंताली किलो बीज प्रती एक करदी लोड हों दी है बीज दी सोद उल्ली नासक दवाहिनल कर लेनी चाहिए है जोवाँ दी फसल लेई खादा बारे दसो जोवाँ लेई पच्ची किलोग्राम नाइट्रोजन बारा किलोग्राम फास्फरस अते छे किलोग्राम पॉटाश प्रती एकरदे हिसाबना लोड हूं दिये पुट आज दी वर्तो मिट्टी दी परख दो बाद ही करनी चाहिए सारी खादा बिजाई समय ही ड्रिल कर देनी है चाहिए हन लगला प्रेशन जोवाँ वेच नदीना दी रोग थाम बारे दसो चोड़े पत्ते वाले नदीन जिवें बाथू दी रोग थाम ली टू फोर डी जहां एल ग्रिप जहां जोंदर जंगली जवीली आईसो प्रोटेजरान जहां एवाडेक्स बी डेवल्यू अच्छे गुली डंडेली प्यूमा पावर जहां टॉपिक दवाई दी वर्तो कर दी शिफारीक कीती जंदी है जुा विछ कीडेते बामारीय रराध दसो ज dialog दे मुकीडें चेपंगरिय ये बामारीय हैं पाट डालां दी पैदावर चमौरी देश है पर साड़े देशॉश दालां दी खपत भी बहुत ज्याद है इसलिए सानू दाला दा आयात हर साल करना पेंदा है छोले नहीं जल वाजू बारे दसो छोले नहीं वो देरे ठंड अचे कोरा हानिकार के पर अगेती गर्मी नालवी फसल छेती पक जान दी है ते चाड काट जान दा है एफसल कट बार्श वाले इलाकें लिबादेरे टुकमी है छोले लिए कि हो जी जमीन ठीक रहनदी है छोले जी फसल लिए चंगे जल निकास वाली रेतली जा हलकी पल वाली जमीन बहुत टुकमी रहनदी है ये फसल हलकीय जमीना जित्थे होर फसल नहीं हुंदी विच्वी हो जानदी है इस फसल लेह खारियां, कलराठियां अते सेम वाले जमीना भिलकूल ठीक नहीं रहनदी हैं अगला प्रश्चन छोल्ले लेह जमीन दे त्यारी बारे की जानदी हो चोलॱया的ी फसल दी बिजाय ले खेत नो बहुता त्यार करन दी लोड नहींदी पर जे डुंगी वही किती जावे तचोल्या नो उखेडना रोग काट लगदा है उखेडदा रोगरा काट लगदा ते फसल दा चाड विवज जानदा है छोलें ले सिंचाई बारे की जान दे हो छोलें दी फसलनों आम करके एक पानी दी लोड पैंदी है एक पानी दिसंबर दे आद तो जनवरी दे अखीर विचले समय विच देना चाहिदा है पर बिजाई तो पहला पानी कदे नहीं देना चाहिदा छोलें दी वड़ी बारे की जान दे हो जदो डंडे पक जाना ते बुटे सुक जान तफसल वड़ लेनी चाहिए मसरा लई क्यों जी जलवाजू ते जमीन ठीक रहन दी है मसरा दी फसल लई ठंड दा मौसम वदिया रहन दा है एक कोरा अत दी ठंड भी सेल रहन दी है मसरा लई खारियां सेम वालियां अते कलराठियां जमीना नू छड़ के सारी जमीना ठीक रहन दी है विवाप्रेशन मसरा लई जमीन दी त्यारी के में कीती जान दी है मसरा दी फसल लई जमीन दो तेन वार वाके अते वहीं बाद सुहाग्या फेरनाल जमीन दी त्यारी हो जांदी है मसरा लई खाद दा वेरवा देओ मसरा नू पंच किलोग्राम नाइट्रोजन प्रती एकर दी लोड होंदी है इकर बीजनू जवानू टीका लाके सो देज होए ता आठ किलोग्राम फास्फरोजन अते टीका ना लाया होते 16 किलोग्राम फास्फरोजन दी लोड होंदी है इदो में खाद वेजाई समय ही पाद देनी है चाहिए है मसरा लई सेंचाई बारे दसो मसरा दी फसल लो वर्खा अनुसार एक ज़न दो से चाईयां दी लोड होंदी है ज़े एक पाणी देना होए ता बजाई दे छी हफ़ते मगरोद देना चाहिए है पर ज़े दो पाणी देने होना सब पहला पाणी चाहर आफ़ते बाद अते दुज्जा फुल पैन समय जब फली पैन समय देना चाहिए है मसर दी फसल दी वाड़ी बारे दसो ज़े पत्ते सुक जान अते फली पक जान ता फसल कट लेनी चाहिए है राई ले जलवाजू ते जमीन बारे दसो राई दी फसल दिरमयानी तो पारी बार्ष वाले इलाके ले टुक वी है इसनों लगब हर तरह दी जमीन विच बीज सकते हैं रागला प्रेशन रही ले बजाई दा टांग दसो राई ले बजाई ती संटीमिटर फासले वाले कटारां मेंच करनी चाहिए बजाई तो तिन हफ्ते बाद फसल नों दास तो परत्रा फासला रकके विरला करना चाहिए राई ले खेद ट्यारी उत्ते चानना पाो राई ले खेद दी त्यारी ले जमीन नो दो तो तेन वार वाह लेना चाहिदा है हर वार वाही तो बाद सुहागा भी फेड़ना चाहिदा है राई जीरो टिल डृल दौरा बिना वाही भी बीजिया जा सकता है राई ले कटाई ते गहाई बारे दसो जदो फलियां पीलियां पहे जानता फसल कटन ले त्यार हो जान दी इसनों कटाई तो हफ़ते बाद गाह लेना चाहिदा है गोबी सरों ले जलवाजों ते जमीन बारे दसो गोबी सरों दी फसल दिरम्यानी तो पारी बार्श वाले इलाके ले टुक वी है इसलिए हर तरह दी जमीन ठीक रहनी है गोबी सरों ले बीज दी मातरा ते खेद दी त्यारी बारे दसो गोबी सरों ले डेड़ किलो बीज प्रती एकर दी लोड है ते खेद दी त्यारी ले जमीन दो तो चार वार वाही वाह के हर वार सो आगा फेरे जानता है सुरुज मुखी तो प्राप तेल बारे की जान दे हो सुरुज मुखी ते तेल वेच कलेस्टरोल दी मातरा काट हो दिये इसलिए इस तो खान वाली है सोदे है तेल बेराया जान दा है इसलिए तेल साबन आद बनाऊन लेवी वर्तिया जान दा है सुरज मुखी लई क्यों जी जमीन दी लोड है सुरज मुखी लई चंगे जल निकास वाली दर्मियानी जमीन सब तो टुक भी रहंदी इसलिकास लई कर राठी जमीन ठीक नहीं रहंदी सुरज मुखी लई जमीन दे त्यारिय ते बीज दी मातरा ते सोद बारे दसो सुरज मुखी लई उली नाशक दवाई नाल सोदे है दो किलोग्राम बीज परती एकर ठीक रहंदा है जमीन दे त्यारे लेगी खेतनों दो तो तेन वार वाह के हर वारी तो बाद सो हागा फेरे जानदा है सुरज मुखी विच गोड़ी अते नदीना दी रोग थाम बारे दसो सुरज मुखी विच पहली गोड़ी नदीन उगन तो दो तेन हफ़ते बाद आते उस तो तेन हफ़ते बाद करनी चाहिए नदीना दी रोग थाम लेगी स्टांप दी वर्टो किती जा सक दिये सुरज मुखी दी कटाईये ते गहाई बारे दसो जो तो सिरा दा रंग हेटले पासो पीला परा पूरा पह जावे अते डिस्क सुकन लगे ता फसल कटन ले त्यार हों दीये कटाई कीते सिरांदी उसे वेले ठ्रशनाल गहाई कर लेनी चाहिए बरसीम तो किनिया कटाईया लईया जा सक दिये हैं बरसीम तो नुवंबर तो जून दे अद तक बहुती पॉस्टिक अत्रिसवात चारे दियें केए कटाईया प्राप्त हो जांदी हैं बर्सीम दे बीजनो काशनी दे बीज तो किमें अलग किता जन्दा है बर्सीम दे बीजनो पानिज डुबो देता जन्दा है काशनी दे बीज तरके उपर आ जन्दा है इसनो चानली नाल वक्क कर देता जन्दा है बर्सीम विच खादना दा वेरवा देओ बरसीम ले बिजाए समय 6 टन डूरी दिखाद अते वी किलो फास्वरोस प्रती एकर्दी लोड़न दिये जे कि रूरी उपलब्द ना हो सके तां 10 किलो नाइटो जन दे 10-3 किलो फास्वरोस प्रती एकर्दी वर्तों करनी चाहिए थी है बरसीम ले संचाई बारे की जान दे हो बरसीम ले पहले संचाई 6 तो 8 दिना बाद देनी ज़रूरी है इस तो मगरो गर्मी उच 8 तो 10 दिना बादी सरदियां विच 10 तो 15 दिना बाद पानी दे नदे रहना चाहिए था बरसीम दे वाड़ी ते चानना पाओ बिजाई तो लगबग 50 दिना बाद पहला लो तियार हो जानदा है उस्तो बाद 40 दिना मगरो सर्दियां विच अते फिर 3 दिना बाद लो ले जा सकते हैं जवी ले क्यों जी जमीन दी लोड है जवी ले सेम अते कलर और जमीन दो लावा हर तरह दी जमीन विच उगया जा सकता है जवी दी बिजाई दे समा अते टांग दसो जवी दी बिजाई दे समा अक्तूबर दे दूसरे हफते तो अक्तूबर दे अखीर तक के इस दी बिजाई वी सेंटीमीटर दूरी दे स्याड़ा विच किती जान दिये, बिना वह जिरो टेल ड्रेल नाल वी बिजाई किती जा सकती है जवी लेई गोड़ी ते संचाई बारे दसो इसनों आम करके गोड़ी दी लोड नहीं होंदी पर नदीन होंता गोड़ी कर देनी चाहिए रोनी समय तिन चार संचाईया काफी हन जवी लेई खादना दा वेरवा देओ आठी किलोग्राम फास्वरस अठारा किलोग्राम नाइट्रोजन प्रती एकर बिजाई समय पाऊ बिजाई तो ती तो चाली दिना बाद 15 किलोग्राम नाइट्रोजन प्रती एकर दी होड लोड होंदी है सो बच्चो एस इतार हाडी थी फसलां दा महात्म पुन प्राशन ने कताब दे पाठ पुस्ट तक दो अलावा बोर्ड दे पेपर ने प्राशन ओनना दे सारा है यह दो नम्पर वाले प्राशन सी यह नहीं सोन लो चंग इतना तो इस दे दुझी वीडियो जी पहले वीडिय जी सी ओधा लिंक को वी ते पाठ पुस्ट तक दे पिछले प्राशन ओनना दे वीडियो दा लिंक को वी डिस्क्रिप्शन दे रहा है ओनना नू सारे नंत्यार नाल सुन जेकर तो इस चैनल हज तक सब्सक्राइब नहीं किता बच्चो फेर दा नूं कह रहे हैं कि बच्च